Hello friends, welcome back to my channel जिसका नाम है A.k.study point और आप देख रहे हैं महत्वपूर्ण खोजेस। यहाँ से हर एग्ज़ाम में दो से तीन नंबर के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, इसलिए इसको आप लोग पूरा देखिए और पूरा देखने के साथ साथ क्वेश्चन को लगाने की कोशिश भी करिए। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, सबसे पहले कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की है? तो यहाँ पर कोशिका की बात हो रही है, जिस कोशिका की बात हो रही है वो है मृत कोशिका की बात हो रही है। तो सही ऑप्शन है इसका option A, Robert Hooke. Robert Hooke ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मृत कोशिका की खोज की थी और इनकी एक बुक थी जिसका नाम था माइक्रोग्राफिया। इन्होंने माइक्रोग्राफिया में ही इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है जीवित कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? इससे पहले का जो क्वेश्चन था उसमें हमने बात की थी मृत कोशिका की। अब इस क्वेश्चन में है जीवित कोशिका की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो जीवित कोशिका की खोज की थी ऑप्शन बी ल्यूवेन हॉक ने। ठीक है, ल्यूवेन हॉक ने ही कोशिका की खोज की थी। यानी कि किस कोशिका की खोज की थी? जीवित कोशिका की खोज की थी। कब की थी? सोलह सौ चौहत्तर यानी कि सिक्सटीन सेवेंटी फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किस वैज्ञानिक ने किया? सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन ई, यानी कि सी और डी दोनों, स्वान और स्लाइडेन। स्वान और स्लाइडेन ने स्लाइडेन ने 1938 में खोज की थी और इनके बाद जो स्वान थे इन्होंने 1939 में कोशिका सिद्धांत दिया था। मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राइबोसोम्स की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? सही ऑप्शन है इसका option D George Palade. George Palade ने राइबोसोम्स की खोज की थी और ये जो राइबोसोम्स होते हैं इन इनका काम होता है, इनको प्रोटीन फैक्ट्री के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राइबोसोम का नामकरण किस वैज्ञानिक ने किया? सही ऑप्शन है जी बी रॉबर्ट्स, यानी कि option C, G B Roberts. Next question, जीव द्रव्य की खोज किस वैज्ञानिक ने की? सही ऑप्शन है इसका option B Dujardin. Next question, जीव द्रव्य का नामकरण किस वैज्ञानिक ने किया? सही ऑप्शन है इसका पुरकिंजे, यानी कि ऑप्शन ए। देखिए जीव द्रव्य एक्चुअली होता क्या है, जीव द्रव्य को प्रोटोप्लाज्म भी बोलते हैं। जो प्रोटोप्लाज्म होता है ये सेल्स के अंदर प्रेजेंट होता है, यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से लेकर और साइड साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन तक, सॉरी सेल मेम्ब्रेन से लेकर के न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच प्रेजेंट प्लाज्म को साइटोप्लाज्म कहते हैं और न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट प्लाज्म को न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। Next question, question number eight है, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किस वैज्ञानिक ने की? सही ऑप्शन है इसका रिचार्ड अल्टमैन, यानी कि ऑप्शन सी। देखिए वैसे देखा जाए तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज सबसे पहले तो कॉलिकर ने की थी। कॉलिकर ने कीटों की रेखित पेशियों में की थी। कब की थी? 1880 में। लेकिन इसकी खोज का श्रेय जाता है, वो जाता है अल्टमैन को, ठीक है। और इसमें एक क्वेश्चन और आपका आता है कि इनको माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया था? तो माइटोकॉन्ड्रिया जिन्होंने दिया था उनका नाम था बेंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है माइटोकॉन्ड्रिया का नामकरण किस वैज्ञानिक ने किया? इसी का जिक्र अभी हमने किया है, तो सही ऑप्शन है कार्ल बेंडा, यानी कि option B. Next question, next question है आपका, सबसे पहले गुणसूत्र की खोज किस वैज्ञानिक ने की? सही ऑप्शन है इसका विल्सन बोन नागेली, यानी कि ऑप्शन सी। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। Thank you friends.